हे गाइस, कैसे हैं आप लोग। जब से हमने इस realme buds wireless 3 का वीडियो किया तब से एक रिक्वेस्ट भाई बहुत ज़्यादा आ रहा था कि आप इसको Oppo Enco M32 के साथ कंपेयर कीजिए, because Oppo Enco M32 one of the best product है अगर आप म्यूजिक लवर के हिसाब से देखेंगे। एंड मुझे भी भाई ये जो नेक बैंड है वो बहुत ज़्यादा पसंद है। जब से ये लॉन्च हुआ है उसके बाद से मैंने इसको बहुत ज़्यादा यूज़ किया है एंड इसको भी मैं करीब लास्ट 10 दिन से यूज़ कर रहा हूँ। तो डिटेल में कंपेयर करेंगे इन दोनों नेक बैंड को एंड बताएंगे आपको कि कौन सा आपके लिए परचेस करना सही रहेगा, स्पेशली अगर आप एक म्यूजिक लवर है। एंड वन बाय वन इन सभी पॉइंट्स को कवर करते हुए कंक्लूजन पर आने की कोशिश करेंगे कि कौन सा नेकबैंड ओवरऑल सबसे बेस्ट है। तो डेफिनेटली इस वीडियो को देखने के बाद आपको और कोई भी वीडियो देखने का जरूरत नहीं पड़ेगा। चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है विधान, आप देख रहे हैं B Inside. Let's start. दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, जितना भी आप लोग हमारे चैनल पर वीडियोस देखते हैं ऑलमोस्ट 97% लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखा है। भाई मतलब समझ सकते हो कि 97% लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है। आप में से अगर 10% लोग भी सब्सक्राइब कर देंगे ना तो भाई एक हफ्ते के अंदर हम 100 के चैनल हो सकते हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, सब्सक्रिप्शन फ्री है भाई, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड थोड़ा आगे बढ़ने में मदद कीजिए। चलिए अभी वीडियो में वापस आते हैं। ये है हमारे पास realme buds wireless 3 जो कि व्हाइट कलर में हमने परचेस किया था एंड ये है Oppo Enco M32 जो कि हमने ब्लैक कलर के साथ परचेस किया था। एक चीज मैंने सबसे पहले नोटिस किया कि Oppo Enco M32 के बॉक्स के अंदर आपको एक काफी बड़ा सा डेटा केबल मिल जाता है, तो उसको आप चार्जिंग के टाइम पे यूज कर सकते हैं अगर आपके पास टाइप सी वाला चार्जिंग केबल नहीं है। बट realme buds wireless 3 के बॉक्स के अंदर आपको डेटा केबल नहीं मिलता है, तो अगर आपके पास पहले से टाइप सी चार्जर है तो ठीक है, अदरवाइज आपको खरीदना पड़ेगा अलग से। एंड अगर सबसे पहले बात करूं इन दोनों के डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी के बारे में, नेक बैंड को अगर आप देखेंगे तो सबसे पहला जो चीज आप नोटिस करेंगे, जो नेक बैंड का पीछे का हिस्सा है वो Oppo Enco M32 में आपको पूरा बेंड देखने को मिलता है आपके नेक के हिसाब से, बट realme buds wireless 3 आपको सीधा शेप के साथ मिलता है। तो इसको जब आप यूज करेंगे तो धीरे धीरे ये थोड़ा सा बेंड हो जाएगा, बट ये पहले से ही उसी तरह के शेप के साथ आता है। एंड दोनों में सिलिकॉन मटेरियल का यूज किया गया तो काफी सॉफ्ट है, अगर आप पॉकेट में डाल के कहीं पर कैरी वगैरह करना चाहते हैं तो आप दोनों को ही आराम से कर पाएंगे, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। एंड then अगर आप मॉड्यूल को देखेंगे तो दोनों में ही जो सारा बटन्स एंड पोर्ट्स है वो आपको राइट साइड में तो मिलता है, बट जो डिजाइन है मॉड्यूल का वो आपको काफी डिफरेंट मिलता है। साथ ही साथ ओप्पो में जितना भी सारा बटन्स है वो आपको अंदर के साइड में देखने को मिलता है, तो डेफिनेटली ये थोड़ा सा डिफरेंट डिजाइन है। हालांकि बटन्स वगैरह प्रेस करने में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। एंड यहाँ पर जो टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट है वो कवर भी किया गया है। एंड realme buds wireless 3 में आपको 4 फिजिकल बटन मिलता है, जबकि ओप्पो में आपको 3 बटन मिलता है। एंड बटन्स का जो टैक्टाइल फीडबैक है वो Realme का थोड़ा ज्यादा क्लिकेबल साउंड करता है, बट ओप्पो का भी काफी अच्छा है। एंड दोनों का ही मॉड्यूल प्लास्टिक का ही आपको मिल जाता है, बट Realme का हल्का सा स्ट्रॉन्ग फील होता है अगर आप साइड बाय साइड दोनों को यूज करेंगे। एंड लेफ्ट साइड में दोनों में आपको कंपनी का लोगो मिल जाता है। realme buds wireless 3 आपको 3 अलग अलग कलर ऑप्शन में मिल जाता है, जबकि ओप्पो आपको 2 अलग अलग कलर ऑप्शन में मिलता है। एंड Realme का जो प्योर ब्लैक टाइप का कलर है ना, उसमें ये जो साइड का मॉड्यूल है वो आपको मैट फिनिश डिजाइन के साथ मिलता है, बट व्हाइट कलर में ये ग्लॉसी फिनिश डिजाइन के साथ आता है, जबकि ओप्पो में दोनों कलर में ही आपको मैट फिनिश डिजाइन देखने को मिलता है। Then अगर आप वायर को देखेंगे तो यहाँ पर काफी बड़ा डिफरेंस नोटिस होता है।
Realme Buds Wireless 3 का जो वेयर है वो काफी मोटा है, साथ ही अलग से एक टेक्सचर भी यहाँ पर दिया गया है, बट Oppo का वेयर काफी पतला है। एंड यहाँ पर मॉड्यूल से वेयर के जॉइंट में कोई सपोर्ट भी नहीं दिया गया, जबकि Realme में आपको काफी अच्छा सपोर्ट मिल जाता है। तो अगर आप Oppo Enco M32 को परचेस करते हैं तो थोड़ा सा केयरिंग के साथ आपको यूज करने का जरूरत है। हालांकि मैं इसको लास्ट एक साल से यूज कर रहा हूँ, मुझे यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ है। एंड then अगर आप एयर प्लग को देखेंगे तो दोनों का ही डिजाइन काफी ज्यादा अच्छा है, बहुत ज्यादा कंफर्टेबल है। आप दोनों को ही बहुत लंबे समय तक यूज कर सकते हैं आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। दोनों ही एंगल शेप डिजाइन के साथ आता है तो आपके कान से इजीली नहीं निकलेगा, चाहे आप रनिंग के टाइम पे या फिर जिम के टाइम पे ही क्यों ना यूज करें। बट Oppo में पीछे के साइड में आपको पूरा रबर का अलग से एक पैडिंग जैसा दिया गया है, जिसके वजह से जब भी आप कान में लगाते हैं तो बहुत ज्यादा कंफर्टेबल फील होता है। साथ ही जो पैसिव नॉइस कैंसिलेशन है वो भी आपको कमाल का मिल जाता है। एंड जो फिटिंग है वो भाई नेक्स्ट लेवल का है, बहुत ज्यादा लाइट वेट भी है। तो डेफिनेटली कंफर्ट के मामले में मैं Oppo Enco M32 को थोड़ा सा आगे रखूंगा, ये भी बहुत ज्यादा कंफर्टेबल है, बट कंपेरिजन के हिसाब से हम यहाँ पर आपको बता रहे हैं। साथ ही दोनों के पीछे के साइड में आपको एक हल्का सा डिजाइन भी यहाँ पर दिया गया, बट Oppo में डिफरेंट कलर के साथ है तो इसलिए ज्यादा देखने में अच्छा लगता है। एंड साथ ही दोनों में ही आपको IP55 का रेटिंग मिल जाता है, तो हल्का फुल्का पानी या फिर स्वेट में आपको दोनों में ही कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, आप आराम से यूज कर सकते हैं। सो ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो Realme का जो बिल्ड क्वालिटी है वो आपको काफी अच्छा मिल जाता है, बट Oppo का जो डिजाइन है, जो लुक्स है वो मुझे हल्का सा बेटर लगता है। एंड साथ ही यहाँ पर जो ईयर प्लग है वो ज्यादा कंफर्टेबल भी फील होता है अगर आप Realme के साथ देखेंगे। बट डेफिनेटली दोनों ही काफी अच्छे क्वालिटी के साथ आता है। एंड Oppo को अगर आप 1500 रुपए प्राइस में परचेस करते हैं तो उसके हिसाब से आपको बिल्ड क्वालिटी में कोई कंप्लेन होना नहीं चाहिए। बट अगर आप 1800 रुपए के हिसाब से देखेंगे तो डेफिनेटली realme buds wireless 3 का बिल्ड क्वालिटी आपको बेटर मिलता है अगर आप इस Oppo Enco M32 के साथ कंपेयर करेंगे।
एंड अभी हमने स्विच कर लिया है Realme के नेक बैंड में, एंड जो कॉल है वो रिसीवर एंड में रिकॉर्ड करा, मैंने मेरे दूसरे नंबर पर कॉल कर दिया है। तो आप समझ सकते हैं कि जो माइक का क्वालिटी है वो आपको कैसा देखने को मिल जाता है। तो अगर आपको ये टेस्ट हेल्पफुल लगा है, वीडियो हेल्पफुल लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा एंड साथ ही वीडियो को लाइक भी जरूर कर लीजिएगा।
और अभी हमने यहाँ पर स्विच कर लिया है Oppo Enco M32 के माइक से। अभी आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो कॉल है वो सेम जगह पे मैं खड़ा हूँ, सेम कंडीशन में कॉल को रिकॉर्ड किया जा रहा है। तो आप यहाँ पर बेटर तरीके से समझ सकते हैं कि एक्चुअली जो माइक का क्वालिटी है वो आपको यहाँ पर किस तरह का मिलता है।
तो आउटडोर कॉलिंग टेस्ट तो आपने देख लिया एंड इंडोर में अगर आप बात करते हैं तो कुछ इस तरह का एक्सपीरियंस मिलेगा अगर आप Oppo Enco M32 से बात करते हैं नॉर्मल वॉइस में। चलिए अभी स्विच करते हैं। तो अभी हमने स्विच कर लिया एंड आप सुन सकते हैं realme buds wireless 3 में आपको किस तरह का कॉल क्वालिटी मिलेगा अगर आप इंडोर से बात करते हैं। तो किसका कॉल क्वालिटी आपको सबसे बेटर लगा मुझे आप कमेंट करके जरूर बताइएगा एंड हमारा क्या राय है, चलिए आगे बात करते हैं।
तो आपने देखा कि किस तरह का कॉल क्वालिटी आपको इंडोर एंड आउटडोर कंडीशन में मिल जाता है। मेरे हिसाब से इंडोर कंडीशन में दोनों का ही कॉल क्वालिटी काफी अच्छा है, आप लंबे समय तक आराम से बात कर सकते हैं, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। बट अगर आप आउटडोर में देखेंगे तो realme buds wireless 3 में आपको ज्यादा बेटर रिजल्ट मिलता है एंड जो नॉइस है उसको बहुत अच्छे से कैंसिल कर देता है, ऑलमोस्ट आपको बैकग्राउंड नॉइस सुनाई नहीं देता है, जबकि Oppo में हल्का हल्का सुनाई देता है। तो अगर आप ज़्यादा कॉलिंग पर्पस में यूज़ करते हैं, आउटडोर में ज़्यादा कॉल करते हैं, तो डेफिनेटली मैं यहाँ पर आपको realme buds wireless 3 suggest करूंगा।
इसका कॉल क्वालिटी आपको बहुत अच्छा यहाँ पर मिल जाता है। और बैटरी बैकअप के बारे में बात करूँ तो Oppo Enco M32 में आपको 28 घंटे का बैटरी बैकअप मिलता है कंपनी के हिसाब से। एंड प्रैक्टिकल लाइफ में मुझे करीब 24-25 घंटे का बैटरी बैकअप इजीली मिल जाता है अगर मैं 60-70% वॉल्यूम में भी सुनता हूँ। एंड इस Realme Buds Wireless 3 में आपको करीब 40 आवर्स का बैटरी बैकअप मिलता है कंपनी के हिसाब से। प्रैक्टिकल लाइफ में करीब 35 आवर्स के अराउंड बैटरी बैकअप मिल जाएगा। एंड अगर आप ANC mode के साथ यूज करते हैं तो करीब 24-25 आवर्स का बैटरी बैकअप आपको इसमें भी मिल जाता है। एंड दोनों ही फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। अगर आप Oppo Enco M32 को सिर्फ 10 मिनट चार्ज करेंगे तो आप 20 घंटा तक यूज कर सकते हैं, जबकि अगर आप इस Realme Buds Wireless 3 को सिर्फ 10 मिनट चार्ज करेंगे तो आप 25 आवर्स तक यूज कर सकते हैं। सो डेफिनेटली बैटरी बैकअप दोनों का ही आपको कमाल का मिल जाता है। मुझे लगता है कि बैटरी बैकअप की वजह से आपको कोई भी प्रॉब्लम होगा अगर आप दोनों में से किसी को ही परचेस करते हैं। चलिए बात करते हैं कुछ ऐसे फीचर्स के बारे में जो कि आपको सिर्फ इस Realme Buds Wireless 3 में देखने को मिलेगा एंड इस Oppo Enco M32 में देखने को नहीं मिलता है। सबसे पहले तो कि यहाँ पर आपको एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन का सपोर्ट मिल जाता है, अप टू 30 dB तक साउंड को ये रिड्यूस कर सकता है, तो जिसकी वजह से जो बाहर का नॉइज है या फिर जो आवाज है वो आपके कान में बहुत ही कम मिलता है जब भी आप इस ANC mode को ऑन करते हैं। इसका जो क्वालिटी वो भी मुझे यहाँ पर काफी अच्छा लगा है। साथ ही ANC है तो यहाँ पर आपको ट्रांसपेरेंसी मोड का भी सपोर्ट मिल जाता है, यानी कि अगर आप ईयरफोन लगाने के बाद बाहर का जो नॉइज है या फिर आवाज है उसको आप सुनना चाहते हैं आपके कान में, तो जैसे आप ट्रांसपेरेंसी मोड को ऑन करेंगे तो आप क्लियरली सुन पाएंगे, ईयर प्लग को आपको कान से निकालने का जरूरत नहीं होगा। एंड ये दोनों ही एक प्रीमियम फीचर है जिसका सपोर्ट आपको इतने कम प्राइस में भी देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ आपको यहाँ पर Realme Link app का सपोर्ट मिल जाता है एंड ऐप के अंदर जाके आप बहुत सारा चीजें कर सकते हैं। जिस तरह का साउंड सुनना पसंद है उसके हिसाब से आप EQ mode set कर सकते हैं, साथ ही खुद के हिसाब से इक्वलाइजर भी आप क्रिएट कर सकते हैं। इसके अलावा गेमिंग मोड को ऑन करना हो गया, नॉइस कैंसिलेशन वगैरह को ऑन ऑफ करना हो गया, या फिर जो स्पेशल 360 डिग्री साउंड है उसको भी आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। एंड अगर कोई फर्मवेयर अपडेट आता है तो उसको भी आप इसमें ले सकते हैं। बट ये सारा चीजें आप इस Oppo Enco M32 में नहीं कर पाते हैं। एक चीज है कि इसमें आपको डुअल डिवाइस कनेक्टिविटी का सपोर्ट तो नहीं मिलता है, बट आपको डुअल डिवाइस स्विचिंग का सपोर्ट मिल जाता है। अगर आप इसके प्लस माइनस के बटन को कंटिन्यूअसली लॉन्ग प्रेस करके रखते हैं तो आप एक मोबाइल से डिस्कनेक्ट होकर दूसरे मोबाइल पे या फिर दूसरे डिवाइस में कनेक्ट हो सकते हैं एंड उस तरह से स्विच कर करके आप यूज कर सकते हैं। बट इस Realme Buds Wireless 3 में आपको डुअल डिवाइस पेयरिंग का सपोर्ट मिल जाता है, आप एक साथ में मल्टीपल डिवाइस के साथ कनेक्ट करके यूज कर सकते हैं, आपको स्विच करने का जरूरत नहीं पड़ता है। तो डेफिनेटली ये भी एक सुपीरियर फीचर है अगर आप इस Oppo Enco M32 के साथ कंपेयर करेंगे। एंड यहीं पे अगर बात करो कनेक्टिविटी के बारे में तो Oppo Enco M32 में आपको ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट मिल जाता है, जबकि Realme Buds Wireless 3 में आपको लेटेस्ट ब्लूटूथ 5.3 का सपोर्ट मिल जाता है। बट कनेक्टिविटी दोनों का ही बहुत स्ट्रांग है। अगर आपका रूम में फोन रखा हुआ है, आप बाहर जाके यूज कर रहे हैं, बीच में 2-3 ऑब्स्टेकल्स है, फिर भी दोनों ही बहुत अच्छे से कनेक्टेड रहता है, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। एंड हाँ, इन दोनों ही नेकबैंड में आपको मैग्नेटिक ऑन ऑफ का सपोर्ट मिल जाता है, यानी कि जैसे आप इनके ईयर प्लग को अलग करते हैं आपके मोबाइल के साथ कनेक्ट हो जाता है एंड जैसे आप फिर से एक साथ में रख देते हैं तो आपके मोबाइल से ये डिस्कनेक्ट हो जाता है। एंड ये जो कनेक्टिविटी टाइम है वो दोनों का ही बहुत फास्ट है। आप एग्जाम्पल के थ्रू यहाँ पर वीडियो में क्लियरली देख सकते हैं। जब तक आप ईयर प्लग को डिटैच करके आपके कान में लगाएंगे तब तक दोनों ही आपके मोबाइल के साथ कनेक्ट हो जाता है। तो डेफिनेटली ब्लूटूथ वर्जन में तो डिफरेंस है, बट कनेक्टिविटी में आपको उतना कुछ फर्क नहीं पड़ेगा।
दोनों ही बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्टिविटी के साथ आता है। चलिए दोस्तों बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज इन दोनों नेक बैंड के साउंड क्वालिटी के बारे में। Oppo Enco M32 में 10 mm का ड्राइवर का यहाँ पर यूज किया गया एंड Realme Buds Wireless 3 में 13.6 mm का डायनामिक बेस ड्राइवर का यूज किया गया है। तो इसका मतलब क्या Realme का साउंड क्वालिटी बेटर है? हमेशा दोस्तों ऐसा नहीं होता है। अगर सबसे पहले Realme के बारे में बात करूं तो Realme का जो साउंड क्वालिटी है वो आपको कमाल का मिल जाता है। एंड इसका सबसे बेस्ट पार्ट मुझे लगता है कि Realme Link app के अंदर आपको 4 अलग अलग EQ mode मिलता है एंड सारा जो EQ mode है वो बहुत ज़्यादा अच्छे से काम करता है। वैसे तो इसमें आपको बेस काफ़ी पंची मिल जाता है, बट अगर आपको बेस पसंद नहीं है तो उस कंडीशन में आप जो सेरेनाडे मोड है आप उसको यूज़ कर सकते हैं। बेस काफ़ी कम मिलता है, साथ ही जो वोकल्स है, जो ट्रेबल्स है वो आपको ज़्यादा क्लियर सुनने को मिलता है। एंड नॉर्मली भी इसका साउंड क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छा है। जो बेस है वो आपको काफ़ी पंची मिल जाता है, साथ ही जो वोकल्स है, जो ट्रबल है वो आपको क्रिस्प एंड क्लियर सुनने को मिलता है। जो छमछम वाला साउंड है वो आप क्लियरली इसमें फील कर सकते हैं। तो डेफिनेटली साउंड क्वालिटी आपको इसमें बहुत अच्छा मिल जाता है। इसके अलावा इसमें आपको स्पेशल 360 डिग्री साउंड का भी सपोर्ट मिल जाता है, जिसके वजह से आपको एक थिएटर लाइक एक्सपीरियंस मिलेगा, ऐसा कंपनी का कहना है। बट मुझे प्रैक्टिकल लाइफ में उतना ह्यूज डिफरेंस तो देखने को नहीं मिला, बट इसका सपोर्ट आपको इसमें मिल जाता है। तो सराउंड साउंड भी आपको यहाँ पर काफी अच्छा मिल जाता है। तो ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो एक ही नेक बैंड है बट अलग अलग आपको एक्सपीरियंस प्रोवाइड कर सकता है। अलग अलग टाइप का अगर आप सॉन्ग सुनना पसंद करते हैं तो उसमें ये जो सारा चीज़ है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। बट अगर आप इस Oppo Enco M32 को देखेंगे तो भाई मुझे नहीं पता कि Oppo अपने ऑडियो प्रोडक्ट को क्या खा के बनाता है या फिर कैसे क्रिएट करता है, बट जितना भी ऑडियो प्रोडक्ट है ना Oppo का, मैं उसका एक फैन आप कह सकते हैं। एक कमाल का एक्सपीरियंस मिलता है। जितना भी Oppo का प्रोडक्ट है मैं आंख बंद करके आपको रिकमेंड कर सकता हूं कि आप जाके कोई भी Oppo का ऑडियो प्रोडक्ट ले लीजिए, आपको the best experience मिलेगा अगर आप साउंड क्वालिटी में देखेंगे, चाहे किसी भी प्राइस सेगमेंट का ही क्यों ना हो। एंड ये भी सिमिलर एक्सपीरियंस के साथ आता है, कुछ अलग ही है इसमें। जो बेस है वो आपको काफी डीप तरह का मिल जाता है एंड सुनने में बहुत ज्यादा अच्छा लगता है। साथ ही जो वोकल्स है वो क्रिस्प एंड क्लियर है, काफी रिच साउंड है। एंड जो ट्रेबल का पार्ट है वो सबसे बेस्ट है। जो पीछे से साउंड बज रहा होता है या फिर जो सराउंड साउंड है, जो छमछम वाला साउंड है, वो भाई कमाल का एक्सपीरियंस देता है। एंड एक एक बीट्स छोटा छोटा वो आप क्लियरली इसमें समझ सकते हैं। मेरे पास बहुत सारा ऑडियो प्रोडक्ट है, बहुत सारा नेक बैंड है, बट जब भी गाना सुनता हूं तो मैं हमेशा इसको यूज करना प्रीफर करता हूं। तो अगर आप एक ट्रूली म्यूजिक लवर है तो मैं डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा कि भाई इससे बेटर नेक बैंड आपको अंडर 2000 क्या अंडर 3000 रुपीज में भी नहीं मिल सकता है। बट Realme का भी साउंड क्वालिटी बहुत अच्छा है, बहुत सारा अलग अलग ऑप्शन मिलने के कारण आप चाहे किसी भी जेनर का सॉन्ग सुनना पसंद करते हो आपको यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं होगा। तो दोनों में से किसी के साथ भी आप जा सकते हैं, कमाल के साउंड क्वालिटी के साथ दोनों ही आता है। आप किसी को ही परचेस करते हैं तो आपको कोई भी रिग्रेट फील नहीं होगा। बट मुझे पर्सनली Oppo Enco M32 आज भी थोड़ा सा बेटर लगता है।
सो Oppo Enco M32 में आपको अलग से कोई भी गेमिंग मोड का सपोर्ट नहीं मिलता है, तो जब भी आप इसके साथ गेम खेलते हैं तो हल्का सा आपको यहाँ पर लेटेंसी फील होता है। बट अगर आप realme buds Wireless 3 को देखेंगे तो यहाँ पर आपको सिर्फ 45 millisecond low latency gaming mode का सपोर्ट मिलता है एंड जिसके वजह से जो एक्सपीरियंस है वो आपको कमाल का मिल जाता है एंड ऑलमोस्ट ना के बराबर आपको लेटेंसी मिलता है। तो realme buds wireless 3 मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट गेमिंग नेकबैंड है अंडर 2000 रुपीज में। तो गाइस फाइनली हम पहुंच चुके हैं वीडियो के एंड में। मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि आप इन दोनों में से कौन सा नेकबैंड परचेस करना चाहते हैं, क्यों परचेस करना चाहते हैं, क्या चीजें आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। एंड अगर मैं मेरा ओपिनियन यहाँ पर बताऊं कि इन दोनों में से सबसे बेस्ट कौन सा है मेरे हिसाब से एंड कौन सा आपको परचेस करना चाहिए, तो देखिए अगर आप सिर्फ साउंड क्वालिटी के लिए एक नेकबैंड परचेस करना चाहते हैं तो Oppo Enco M32 बिल्कुल आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है। जबरदस्त साउंड क्वालिटी के साथ ही आता है एंड कोई भी नेकबैंड इसको बीट नहीं कर सकता है इवन आज के डेट पे भी। एंड साथ ही साथ बाकी सारा चीजें भी इस नेकबैंड में आपको काफी अच्छा मिल जाता है, बैटरी बैकअप वगैरह भी बहुत अच्छा है। हाँ, जो वायर है वो उतना अच्छा नहीं है तो उसमें थोड़ा सा आपको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा, बट अगर आपको सेल के टाइम पे ये 1499 के अंदर मिल जाता है तो भाई आप कोई कंप्लेन भी नहीं कर सकते, उस प्राइस के हिसाब से कमाल का प्रोडक्ट है ये। बट अगर आप ओवरऑल देखेंगे जहां पर build quality, gaming experience, sound quality, battery backup, call quality या फिर Realme link का आपका सपोर्ट, डुअल पेयरिंग का सपोर्ट एंड साथ में एक्टिव नॉइस कैंसलेशन फीचर्स या फिर ट्रांसपेरेंसी मोड का सपोर्ट इस नेकबैंड को एक कंप्लीट नेकबैंड बनाता है अंडर 2000 रुपीज के कैटेगरी में। एंड ओवरऑल इससे बेटर नेकबैंड आपको मार्केट में नहीं मिल सकता है। The best neckband है अंडर 2000 रुपीज में जितना भी नेकबैंड मार्केट में अवेलेबल है, अगर आप ओवरऑल किसी भी नेकबैंड के साथ कंपेयर करेंगे तो। हाँ, अगर आपके लिए सिर्फ म्यूजिक इंपॉर्टेंट है तो आप Oppo Enco M32 को परचेस कर सकते हैं। बट अगर आपके लिए कॉलिंग भी इंपॉर्टेंट है, गेमिंग भी इंपॉर्टेंट है, ANC features को यूज करना चाहते हैं तो realme buds Wireless 2 से बेटर ऑप्शन आपको नहीं मिल सकता है। एंड इन दोनों ही नेकबैंड का डिटेल वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा, जहां पर छोटी छोटी चीजों के बारे में हमने बहुत डिटेल में उन वीडियो में डिस्कस किया हुआ है। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा जो भी नेकबैंड आप परचेस करना चाहते हैं एक बार उन वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है। तो उन सारे वीडियोस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके चेकआउट जरूर कर लीजिएगा, या फिर आप ऊपर आई बटन से जाके भी चेक कर सकते हैं। साथ ही इन दोनों ही नेकबैंड का बेस्ट बाइंग लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जितना भी अलग अलग कलर वेरिएंट में अवेलेबल है सभी कलर का लिंक मैं सेपरेटली दे दूंगा। आप Flipkart, Amazon सभी साइट से जाके इसको परचेस कर सकते हैं। तो लिंक्स को भी चेकआउट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो गाइस फिलहाल बस आज के लिए इतना ही था। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जैसे कि हमने पहले ही कहा कि 97% लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करना फ्री है, आपके एक सब्सक्रिप्शन से एक सपना पूरा हो सकता है, तो सपने को पूरा करने में हमें मदद कीजिए। एंड साथ ही अगर आपके मन में अभी भी कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई डेफिनेटली जरूर करूंगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you so much video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।